नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त मनमोहन। स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको आपके पुराने हार्ड ड्राइव का गुड यूज़ करना सिखाऊंगा। पुराने हार्ड डिस्क में देखिए ये मोटर होती है, जो मोटर होती है ये BLDC motor होती है, जो कि स्पेंडल मोटर के रूप में काम करती है इसके प्लेटर्स को घुमाने के लिए। यहाँ पर हम ये कनेक्टर ओपन करके इसके इस फ्लैप बैंड को निकाल सकते हैं। इस मोटर को हम इस हार्ड डिस्क में से निकालेंगे और इसका हम यूज़ कई जगह पर कर सकते हैं। जैसा कि आप जानते हैं ये BLDC motor है। BLDC motor जैसा कि आप जानते हैं कि हम ड्रोन में यूज़ करते हैं, तो डेफिनेटली इस मोटर का यूज़ करके हम ड्रोन बना सकते हैं, या ज़्यादा कुछ नहीं तो इस पर हम कोई पंखा लगाकर एटलीस्ट कूलर ही बना दे BLDC motor वाला। ठीक है, तो हम देखेंगे इस हार्ड डिस्क में से सबसे पहले हम ये मोटर निकालेंगे। देखिए यहाँ पर ये कुछ स्क्रू दिए हुए हैं जो हमें अनस्क्रू करने हैं यहाँ से, और इन स्क्रू को खोलकर हम इस हार्ड ड्राइव को ओपन करेंगे। यहाँ पे दो और स्क्रू थे जो मैंने पहले ही खोल चुका हूँ। ठीक है, देखिए यहाँ से ओपन कर सकते हैं। यहाँ पर हम स्क्रू ड्राइवर की मदद से यहाँ थोड़ा सा अगर हम प्रेशर अप्लाई करें तो ये खुल जाएगा। ठीक है, यहाँ से, ठीक है, रुकिए, इसमें कहीं पर एक और स्क्रू भी होगा, बिल्कुल यहाँ पर है, देखा आप देख सकते हैं यहाँ पर एक और स्क्रू दिया हुआ है, तो इसको हमें यहाँ पर खोलना पड़ेगा। इसके बाद ही हमारा हार्ड ड्राइव जो है ओपन होगा। तो आज के वीडियो में हम क्या करेंगे कि पुराने किसी भी हार्ड ड्राइव को आप खोलकर उसमें से स्पिंडल मोटर निकाल सकते हैं और उस स्पिंडल मोटर का जो कि एक BLDC motor होती है उसका यूज़ करके हम कोई भी डिवाइस बना सकते हैं। ठीक है, फ़ैन, कूलर या ड्रोन या एनीथिंग जो भी आप चाहें। तो चलिए अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पर आपको दिख रहे हैं कितने प्यारे प्लेटर्स हैं, इन प्लेटर्स को ओपन करना है। बिल्कुल मिरर की तरह ऊपर मेरा पंखा भी दिखाई दे रहा होगा आपको प्लेटर में घूमता हुआ। ठीक है, तो इन स्क्रूज को हम खोलेंगे यहाँ से, इन प्लेटर के ऊपर जो लगे हुए हैं एक एक करके इसके प्लेटर्स निकालेंगे। I think दो या तीन प्लेटर होने चाहिए इस हार्ड ड्राइव में। एक सौ बीस जी बी का हार्ड ड्राइव था दोस्तों ये, जो ख़राब हो चुका है, और इसमें से हम जो है ये BLDC motor निकालने वाले हैं। वैसे पुराना अगर हार्ड ड्राइव आप परचेज़ भी करते हैं ख़राब तो डेफिनेटली आपको तीस चालीस रुपये में मिल जाएगा, मैक्सिमम फिफ्टी रुपीज़ में मिल जाएगा। तो उस फिफ्टी रुपीज़ के हार्ड ड्राइव में से आप BLDC motor निकाल सकते हैं और उसका कुछ गुड यूज़ कर सकते हैं। चलिए, तो यहाँ पर हमने पहला प्लेटर ओपन कर लिया है। अभी मैं इसको यहाँ से निकाल देता हूँ, आप देखेंगे कि ये इसके बाद आपको दिखाई दे रहा होगा एक और अटैचमेंट जो कि प्रोटेक्शन है, डिवाइडर है दोनों प्लेटर्स के बीच में। सैमसंग कंपनी का ये हार्ड ड्राइव है जो मैं ओपन कर रहा हूँ आपके सामने। ठीक है, तो यहाँ बीच में जो हमने ये पार्टीशन दिया हुआ था इसके भी स्क्रू खोल दिए हैं, और इसको निकालने के बाद एक लास्ट प्लेटर हमें बचेगा, इस प्लेटर को भी निकालना रहेगा। ठीक है, देखिए यहाँ पर आप देखेंगे कि एक और रिंग है, इस रिंग को निकालेंगे। अब इस प्लेटर की बारी, तो इस प्लेटर को अगर निकालना है तो हमें थोड़ी ताकत लगानी पड़ेगी इस हेड को साइड में करने के बाद ये निकल गया बिल्कुल। अब आपको जो है यहाँ पर मोटर दिखाई दे रही है, ये स्पिंडल मोटर है जो कि एक BLDC motor है। यहाँ पर भी तीन स्क्रू है, इन तीन स्क्रू को खोल देंगे तो हमारी जो है मोटर बिल्कुल बाहर आ जाएगी, ठीक है। तो ये जो होती है ये एक थ्री फेज़ मोटर होती है, थ्री फेज़ डीसी मोटर होती है, ठीक है। तो इसको ड्राइव करने के लिए हमें ESC controller की आवश्यकता होती है। तो आगे किसी वीडियो में अगर आप चाहें तो ESC controller भी बनाना सीखेंगे हम, ठीक है। फ़िलहाल मैं आपको जो BLDC motor का रीयूज़ करना सिखा रहा हूँ, ठीक है। तो इस हार्ड ड्राइव में से हमने ये मोटर निकाल लिया और आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर कितने सारे स्क्रू हमें खोलने पड़े थे, ठीक है। इन स्क्रू की मदद से इस मोटर के ऊपर भी कोई अटैचमेंट हम लगा सकते हैं, क्योंकि इसके ऊपर जो है हमने शाफ्ट नहीं है। अच्छा, यहाँ पर ये कनेक्टर है, कनेक्टर में हमें कुछ कॉन्टैक्ट्स दिखाई दे रहे हैं, तो इसको हम सबसे पहले आइडेंटिफाई करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं ड्रोन में जो हम BLDC motor use करते हैं उसमें केवल तीन पॉइंट होते हैं और इसमें चार पॉइंट है। आप देख रहे होंगे कनेक्टर में भी चार पॉइंट है। तो इसमें कौन से तीन पॉइंट है जो हमें यूज़ करने हैं। सबसे पहले हम मल्टीमीटर लेंगे, इसको हमने जो है रेसिस्टेंस पे रेंज पे रखा है, ठीक है। तो अभी हम रेजिस्टेंस मेजर कर रहे हैं। देखिए यहाँ पे फर्स्ट पॉइंट पे हमने ये ब्लैक वाला रखा है और यहाँ पे रेड वाला सेकंड पॉइंट पे। तो आप देखेंगे इसका कुछ रेसिस्टेंस बताएगा टू पॉइंट ज़ीरो ओम, ठीक है। Two point zero ohm one point seven कम होता जा रहा है, ठीक है। अब इसी पॉइंट से, फर्स्ट पॉइंट से ही सेकंड का भी लगभग बराबर रेजिस्टेंस आ रहा है और थर्ड का भी रेजिस्टेंस बराबर आ रहा है। मतलब जो सबसे पहला है, देखिए यहाँ पर रेजिस्टेंस आप देखेंगे कितना आ रहा है, लगभग two point zero, sorry three point six आ रहा है सब में, सब में थ्री पॉइंट सिक्स आ रहा है, इधर टू पॉइंट ज़ीरो है फर्स्ट सेकेंड में। फिर फर्स्ट से ही तीनों पॉइंट का क्या हो रहा है, ये ऑटोमेटिक रेंजिंग हो रही है। चलिए जो भी है, तो ये फर्स्ट पॉइंट जो है कॉमन हो गया और बाकी ये जो तीन पॉइंट है, इन तीन पॉइंट का यूज़ करेंगे हम तीन फेज़ के लिए, ठीक है। तीन डीसी के फेज़ यूज़ करने हैं, ओके। तो ये तीन पॉइंट जो है हमारे काम के हैं। बीच वाला जो है फर्स्ट पॉइंट जो था, इससे सभी का रेजिस्टेंस बराबर था, ओके। तो हम कुछ सोल्डरिंग वायर लेकर यहाँ पर कुछ वायर सोल्डर कर देंगे, ठीक है। उन्हीं वायर्स को हम ESC controller से लगाएंगे और उनके ऊपर जो है हम आ, हमारा पावर देंगे, ठीक है। थ्री फेज डीसी दिया जाएगा, कैसे मैं आगे बताऊंगा वीडियो में आपको, ठीक है। ड्रोन बनाने की एक वीडियो सीरीज़ पैरेलल चल रही है, आपने देखा होगा, उसमें हमने जो है सिंगल BLDC motor को यूज़ किया था और उसके बाद हमने चार BLDC motor use करके ड्रोन का फ्रेम तैयार कर दिया है। और कुछ दोस्तों का कहना था कि BLDC motor जो कॉस्टली होती है तो उसको क्यों ना हम हार्ड ड्राइव में से निकाल लें, तो इसीलिए ये वीडियो मैंने बनाया है। हार्ड ड्राइव में से हमने ये BLDC motor निकाला है और इस BLDC motor का यूज़ करके अगर ड्रोन बना पाए तो अच्छी बात है, और ड्रोन अगर नहीं भी बन पाया तो इसमें एक्चुअली आरपीएम तो अच्छा होता है, दस हज़ार आरपीएम तक जो है बिल्कुल इसका रोटेशन रहता है, लेकिन इसका टॉर्क उतना अच्छा नहीं होता है, ठीक है। तो हमें या तो इसमें जो ब्लेड्स लगानी होगी वो काफ़ी हल्की लगानी होगी। चलिए फ़िलहाल हम इसको यूज़ करते हैं। देखिए एक वायर्स लेंगे और तीनों वायर को मैं बराबर कट कर लेता हूँ। अब इन तीनों वायर को हम यहाँ पर सोल्डर कर देंगे, जो हमने कोयल के तीन पॉइंट फाइंड आउट किए थे उसके ऊपर सोल्डर कर देंगे। चलिए तो ये तीन वायर है हमारे, इन तीनों वायर्स को हम जो जो तीन पॉइंट फाइंड आउट किए हैं कोयल के BLDC motor के, उसके ऊपर हम इनको फिक्स करेंगे, ठीक है। इनके ऊपर थोड़ा सा सोल्डरिंग वायर सोल्डर करने से क्या होगा कि ये बहुत ही आसानी से सोल्डर हो जाएंगे हमारी मोटर के ऊपर, ठीक है। यहाँ पे काफ़ी बारीक सोल्डरिंग करनी है तो सावधानी से कीजिएगा, क्योंकि अगर आपने ये पॉइंट्स तोड़ दिए एक बार, ठीक है, तो फिर जो है इसकी कोयल अंदर रहेगी। और आप देख सकते हैं पूरी अलूमिनियम की ये मोटर है, ठीक है, इसलिए जो अलूमिनियम से बनी हुई है तो ये एक हीट सिंक का काम भी करती है। जो अलूमिनियम इसकी पूरी बॉडी है ना, वो इस पूरी मोटर का हीट सिंक का काम भी करेगी, जिसकी वजह से ये मोटर कूल रहेगी। और देखिए हार्ड ड्राइव का तो काम होता है कंटिन्यूस चलते रहना, तो मतलब काफ़ी अच्छी क्वालिटी की मोटर होती है, हाई क्वालिटी की मोटर होती है और बिल्कुल ट्वेंटी फोर आवर्स इसको आप कंटिन्यूस चलाइए, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। तो इसी मोटर का हम कुछ गुड यूज़ करने वाले हैं। फ़िलहाल हम देखेंगे कि इसको क्या हम रीयूज़ कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पर आप देखेंगे कि मोटर में तीन वायर सोल्डर कर दिए और अब दूसरे एंड जो है इसी के उसी पर हम जो है थोड़ा सा फिनिशिंग वर्क कर रहे हैं और इसको फिर हम ESC controller जो होता है हमारा BLDC motor का, उससे कनेक्ट करेंगे। चलिए इतना काम हमारा कंप्लीट हो गया है। अब इसे हम जो है कनेक्ट करते हैं पावर से। उसके लिए ESC controller हमें लेना होगा। देखिए क्या क्या चाहिए, एक तो BLDC motor, एक ये ESC controller, ये ESC controller है जो ड्रोन वाली सीरीज़ में आपको यूज़ करना बताया था। और यहाँ पर सर्वो टेस्टर लगेगा हमारा। सर्वो टेस्टर से हम इसको स्पीड पर आगे रन कर सकते हैं, ठीक है। और ये जो हमारी मोटर में से तीन वायर आ रहे हैं, इनको हम यहाँ पर लगाएंगे। यहाँ पर जो तीन वायर आ रहे हैं रेंडमली आप अभी लगा लेंगे, बाद में अगर इशू हुआ या नहीं चला तो हम इन वायर को चेंज कर सकते हैं, ठीक है। फ़िलहाल अभी हम इसको रेंडमली जो जहाँ पर लगना चाह रहा है वहाँ पर लगा देते हैं, ओके। अब इसके बाद हम यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमें बैटरी कनेक्ट करनी पड़ेगी। लिपो बैटरी जो हम ड्रोन में लगाते हैं बिल्कुल वही यहाँ पर यूज़ कर लेंगे। ये हमारी बैटरी है और इसको हम यहाँ पर कनेक्ट कर देते हैं।
ये कनेक्टर है इसका, इसे यहाँ फिक्स कर देते हैं। ठीक है, ये इसे हमने फिक्स कर दिया और अभी आप देखेंगे कि ये सर्वो टेस्टर है हमारा। ठीक है, ये सर्वो टेस्टर पे यहाँ लगाएंगे। यहाँ पर लगाते समय आपको ध्यान रखना है कि, रुकिए मैं ऑटो फोकस करता हूँ कैमरा को एक बार, और अभी आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे प्लस माइनस और आउट। ठीक है, प्लस सेंटर में, मतलब रेड वाला वायर सेंटर में, तो डेफिनेटली सेंटर में, और ब्राउन वाला माइनस है और येलो वाला इसका आउट है। तो ठीक है, इसको इस तरह से लगाया और अब इस पोटेंशियोमीटर को मैं घुमाऊंगा और आप देखेंगे कि ये मोटर घूमना शुरू करेगी। बिल्कुल मोटर की आवाज़ भी मैं आपको सुनाऊंगा, अभी वॉइस ओवर की वजह से आपको साउंड नहीं सुनाई देगा मोटर का। बहुत ही साइलेंट मोटर है, बिल्कुल आवाज़ सुनाऊंगा मैं आपको। ठीक है, तो देखिए अभी मैंने घुमाया सर्वो टेस्टर, लेकिन मोटर में बिल्कुल भी कोई भी हलचल नहीं थी। ठीक है, तो इस केस में हम क्या करेंगे कि यहाँ पर हम दो वायर जो है इंटरचेंज कर देंगे, कोई भी दो। ठीक है, अभी फ़िलहाल तो मैंने रेड को ब्लैक से चेंज किया है और येलो को उसी की जगह वापस लगा रहा हूँ। ठीक है, चलिए अभी टेस्ट करते हैं। अभी भी नहीं घूम रहा है। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब हम क्या करेंगे कि येलो को जो है रेड से इंटरचेंज कर देंगे और फिर इंटरचेंज करने के बाद हम फाइंड आउट करेंगे कि, चलिए वापस मैं इंटरचेंज करके बताता हूँ। देखिए हमने इंटरचेंज कर दिया है और अब मैं आपको यहाँ पर जब सर्वो टेस्टर घुमा रहा हूँ तो आप देखेंगे मोटर घूमती हुई दिखाई दे रही है। ठीक है, तो यहाँ पर काफ़ी अच्छी है, बहुत ही साइलेंट मोटर है और आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा वीडियो में, इसलिए ब्लैक कलर का टेप मैं इस पर लगा देता हूँ ताकि आप जो है इसको सुन पाएँ। आपको सुन के बहुत ही आश्चर्य होगा कि इस मोटर इतनी साइलेंट है कि केवल मोटर चलती तो आवाज़ नहीं आती है, अगर इसमें ये टेप लगा कर चला रहा हूँ तो इसकी आवाज़ आएगी। बिल्कुल आपको आवाज़ मैं सुनाऊंगा अभी। ठीक है, तो फ़िलहाल जो है यहाँ पर आपकी मोटर जो है अच्छी तरह से घूम रही है। बहत्तर सौ आर पी एम जो होता है, seventy two hundred R P M minimum से लेकर टेन थाउजेंड आर पी एम तक की मोटर होती है। ठीक है, काफ़ी अच्छी मोटर है, काफ़ी साइलेंट है। देखिए मैं आपको फिर से अब साउंड सुनाऊंगा इसकी। मैं वॉइस ओवर बंद करता हूँ और अब केवल आप जो है नेक्स्ट वीडियो में केवल आप इसकी साउंड सुनेंगे, उसके बाद वापस वॉइस ओवर पे मैं आऊँगा।
तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा इस मोटर को जो है कितनी साइलेंट है, ठीक है। तो इस मोटर के ऊपर इस तरह से एक बोल्ट हम लगा सकते हैं, सुपर ग्लू से चिपका सकते हैं। इस बोल्ट के अंदर फिर हम जो है हमारा ड्रोन का फ़ैन या जो भी हम इसमें फिक्स करना चाहें, क्योंकि इस मोटर में शाफ्ट नहीं है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर एक मोटर में ऑलरेडी हमने एक बोल्ट फिक्स कर दिया है। ये थोड़ा दूसरे टाइप का मोटर था पर उसी तरह से वर्क कर रहा है। यहाँ पर हमने एक बोल्ट को जो है सुपर ग्लू से फिक्स कर दिया है और अब इस नट और बोल्ट के बीच में हम कोई भी, जैसे कि यहाँ पर ये ड्रोन का फ़ैन है, ये इसमें फिक्स कर सकते हैं। और अगर इसको हम ऊपर नट लगाकर इसको फिक्स कर दें तो अब ये जो है फ़ैन इसमें से बाहर नहीं निकलेगा, इसको टाइट कर देंगे, ठीक है। तो इस तरह से सुपर ग्लू की मदद से हमने इसका एक शाफ्ट बना दिया है बोल्ट लगाकर, और अब इसको हम यूज़ कर सकते हैं। देखिए मैं ये वाला मोटर इससे कनेक्ट करता हूँ हमारे सिस्टम से, ESC controller से। बहुत ही सिंपल है, जैसा कि मैंने बताया था। इसके जो वायर्स है इसको मैं यहाँ सीक्वेंस से कनेक्ट कर देता हूँ ये, और सेंटर में ब्राउन वाला रहेगा और वापस दोनों एंड पर जो है ये कौन से वायर है, ये ब्लू कलर के वायर लगाए, ठीक है। ये हो गया इसका वायरिंग। इसको मैं होल्ड कर लेता हूँ और अब यहाँ पर घुमाऊँगा, आप देखेंगे कि ये बिल्कुल उठना शुरू हो गया और काफ़ी अच्छी हवा ये दे रहा है। हालांकि इसका टॉर्क कम है मोटर का, इसलिए ज़्यादा हाई स्पीड पे इस फैन को लेके नहीं चल पाएगा, ठीक है। अगर हमें इस इस मोटर पे ज़्यादा स्पीड में अगर कोई लगाना है तो छोटा फैन ब्लेड थोड़ा हल्का वाला हमें लगाना पड़ेगा और बिल्कुल वो चलेगा हाई स्पीड में, ठीक है। क्योंकि ये जो प्रोपेलर है हमारे थोड़े से इनका वेट ज़्यादा है, तो ज़्यादा टॉर्क के साथ ये जो है ये मोटर नहीं चल पा रही है, ठीक है। तो इस मोटर का यूज़ करके, हालांकि ये प्रोपेलर लगाने के बाद भी अगर कम स्पीड पे चलाया जाए तो ये चल रहा है और काफ़ी अच्छी हवा दे रहा है, मतलब एक साइलेंट कूलर की तरह ये चल रहा है और काफ़ी अच्छी हवा ये दे रहा है। ऑल्दो एक ड्रोन की तरह तो ये इस प्रोपेलर के साथ तो नहीं उड़ सकता है, डेफिनेटली मैंने पता कर लिया है। और अगर हम इससे ड्रोन बनाना चाहें तो हमें दूसरे ब्लेड्स यूज़ करने पड़ेंगे, थोड़े छोटे साइज़ के, ठीक है, और हल्के भी, ओके। फ़िलहाल इस मोटर को हम यूज़ कर सकते हैं एज अ फ़ैन या एज अ कूलर की मोटर के रूप में। अगर हम छोटा कोई प्रोजेक्ट बनाना चाहें तो उसमें यूज़ कर सकते हैं और सर्वो टेस्टर से डेफिनेटली इस मोटर को घुमा सकते हैं। इसके अलावा भी बाद में हम सोचेंगे इसके लिए और क्या-क्या सॉल्यूशन है इस मोटर को और कहाँ-कहाँ यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ऑल्दो इसका टॉर्क कम है पर आरपीएम हाई है और बहुत सुपर साइलेंट मोटर है, ठीक है। तो इसको हम कहीं पे यूज़ करेंगे अपने आने वाले प्रोजेक्ट्स में, ठीक है। फ़िलहाल कुछ दोस्तों ने मेरे से रिक्वेस्ट की थी कि हार्ड ड्राइव के मोटर को कैसे यूज़ कर सकते हैं, तो वो उसके ऊपर मैंने ये वीडियो बनाया। आई होप आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा। हम इसको जो है ESC controller के बगैर नहीं चला सकते हैं। अगर आप ESC controller बनाना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं ESC controller कैसे काम करता है, तो डेफिनेटली उसके लिए भी मैं आपके लिए वीडियो बना सकता हूँ। आप रिक्वेस्ट तो।
दोस्तों सब्सक्राइबर्स की रिक्वेस्ट पर ये वीडियो बनाया था, जिसमें मैंने आपको हार्ड ड्राइव का जो मोटर होता है BLDC उसे यूज़ करना सिखाया है। ठीक है, ESC controller के बगैर ये नहीं चलेगा। ESC controller भी बनाना चाहते हैं, अगर सीखना चाहते हैं तो बिल्कुल बनाना सिखा सकता हूँ मैं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करें और कमेंट करेंगे तो मुझे बहुत बहुत अच्छा लगेगा। Thank you very much, have a good day and love you all.